Hello everyone, welcome back to my channel Ruchi Deep. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे एंड मैं भी ठीक हूँ। और आज है नवरात्रि का दूसरा दिन, लेकिन अभी पहला दिन भी मेरा स्टार्ट नहीं हुआ है ब्लॉग में, क्योंकि ये मतलब अभी मेरा चल रहा है ना, जैसे पहले था कि आज सुबह से स्टार्ट किया शाम तक और एंड किया और रात में डाला, लेकिन अभी चल रहा है कि आज से कल तक में आ, मतलब चल रहा है और फिर डाल रही हूँ, तो मतलब दो दो दिन का ब्लॉग एक दिन में मैं कवर कर रही हूँ। सो इस वजह से मैं दो दिन पीछे चल रही हूँ अभी। और आजकल मेरे ब्लॉग में बहुत कम लोग आने लगे हैं, पता नहीं क्यों नहीं आ रहे हैं। अब तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि शायद मेरा लोअर middle class family वाला जो ब्लॉग है वो देखना लोग नहीं चाहते हैं, क्योंकि आजकल सभी लोग लग्जरी चीज़ पसंद करने लगे हैं, अच्छा अच्छा चीज़ देखना चाहते हैं, हाई फाई चीज़ देखना चाहते हैं। और मेरा जो है वो एकदम लो मिडिल क्लास वाला चीज़ें हैं, तो शायद देखना अच्छा नहीं लगता होगा। पहले कुछ बीच में pregnancy टाइम में लोग आते थे तो शायद उस टाइम pregnancy वाला चीज़ देखने में अच्छा लगता होगा, बट अभी तो जो है वो नॉर्मल टाइम चल रहा है, बेबी है, घर है और इसी में मैं बिजी हूँ और वही चीज़ मैं दिखा पा रही हूँ। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ तो मैं दिखा भी नहीं पा रही क्योंकि बहुत कम टाइम है, तो शायद इस वजह से लोग देखना नहीं चाहते हैं गरीबों वाला चीज़। अब मैं तो ना ही बहुत ज़्यादा गरीब हूँ और ना ही मतलब कि अमीर का तो खैर कोई बात ही नहीं है। तो इस तरह से लोग नहीं देखना चाहते, लोग या तो बहुत ज़्यादा गरीब को देखना चाहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा अमीर को, मतलब खूब हाई फाई जो होता है, लग्जरियस जो होता है, उन लोगों को देखना चाहते हैं। क्योंकि मैं ऐसा ब्लॉग भी देखती हूँ कि उनके ब्लॉग्स पे बहुत ज़्यादा व्यू होते हैं और जो बहुत ज़्यादा गरीब है उनके भी ब्लॉग्स पे बहुत ज़्यादा व्यू होता है। बट मेरा रियल ब्लॉग है, मैं जैसी हूँ वैसा ही है, नॉर्मल मतलब कि हूँ, बहुत ज़्यादा हाई फाई की तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा गरीब नहीं हूँ कि एकदम बहुत ज़्यादा गरीब वाला, मतलब lower middle, low middle class family बोल सकते हैं या फिर मिडिल क्लास जैसा भी हो। तो शायद इसी वजह से लोग आना बंद कर दिए। बट कोई ना, आ, मैं तो मतलब तीन साल से यूट्यूब पे हूँ तो वीडियो तो मैं डालती ही रहूँगी। और जिस दिन कम व्यू जाता है ना उस दिन वो उसके अगले दिन मुझे और भी जल्दी वीडियो डालने का रहता है। मुझे ऐसा लगता है कि जल्दी से मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ ताकि ये जो कम वाला है, व्यू वाला है ना, वो मुझे दिखे ना, वो पीछे चला जाए और फिर नेक्स्ट अगला जो उत्साह होता है वो मेरे मन में आ जाए। क्योंकि कम व्यू आता है तो मनोबल जो होता है ना वो घट जाता है, मतलब मन उदास सा हो जाता है, ऐसा लगता है शायद मुझे लोग देखना पसंद नहीं कर रहे हैं। तो इस वजह से मैं चाहती हूँ कि जल्दी से वीडियो डालूँ। ऐसा तो कभी फील ही नहीं होता है कि आज कम व्यू आया तो मैं वीडियो ना डालूँ, चलो अब छोड़ देते हैं, ऐसा तो कभी होता ही नहीं। मैं और भी ज़्यादा उत्साह मुझे मेरे मन में रहता है अगला वीडियो डालने का। सो, अभी ये वाला जो ब्लॉग आप लोग देख रहे हैं वो संडे टू मंडे तक का है, मतलब फर्स्ट जो नवरात्रि होता है वहाँ तक का है।
और बहुत ज़्यादा सूट मतलब आजकल कर रही हूँ मैं, सुबह से स्टार्ट कर लेती हूँ और जो भी मतलब जितना हो पाता है ना उतना मैं शूट कर लेती हूँ। तो ये मतलब दोपहर तक का तो मैंने शेयर कर लिया था, मतलब शाम तक का लगभग शेयर किया था और शाम के बाद से मैं शेयर नहीं कर पाई थी क्योंकि कल बाबू और मीठी जब सोकर उठे थे वहाँ तक मैंने शेयर किया था। उसके बाद मीठी और बाबू को लेकर के मेरे हस्बैंड उस रूम में, जिस रूम में टीवी लगा हुआ है उस रूम में चले जाते हैं। शाम का मेरा डेली यही होता है। दोपहर में हम लोग इस रूम में रहते हैं जिस रूम में बेड है, और शाम में टीवी वाले में चले जाते हैं क्योंकि टीवी देखना थोड़ा इधर उधर करना। और मैं यहाँ पे ये बना रही हूँ, तरुआ बना रही हूँ बिहार के हिसाब से, और <laughs> वैसे पकौड़ी बना रही हूँ आलू का। और शाम में जब चाय पियो ना तो कुछ नमकीन खा लो तो अच्छा लगता है। तो ये मतलब दिन में बना हुआ था तो आलू बचा हुआ था कटा हुआ, तो मैं सोच रही थी, और मीठी को खाना था तो वो सो सोई हुई थी ना तो उठ ही नहीं रही थी, तो इसलिए उसको पसंद है तो इसलिए मैं बनाई हूँ ताकि ये उठेगी जल्दी। आपने देखा होगा कल के ब्लॉग में ये उठ ही नहीं रही थी। तो उसके बाद अभी भी देखो मैं खा रही हूँ और बोल रही हूँ कि हम लोग खाते हैं, चलो मीठी को नहीं देंगे, मीठी को नहीं खिलाएंगे, इसलिए हम लोग जल्दी जल्दी खा लेते हैं। तब जाके तो मीठी उठी है और खाना स्टार्ट किया। और बाबू भी यहीं पे लेटा हुआ है। तो बाबू को शाम में क्या करते हैं, थोड़ा देर मतलब इधर उधर चाय वाय पीते हैं ना, तो इधर उधर ना हो या फिर अ, मतलब थोड़ा देर रॉकर में डाल देते हैं कि थोड़ा अच्छा सा रहा है। अभी तो थोड़ा देर खिला रहे हैं हस्बैंड, लेकिन उसके बाद रॉकर में डाल देंगे। और चाय मैं चढ़ा करके आई हूँ और इधर पकौड़ी लेकर आई हूँ कि तब तक खाऊंगी और जब तक चाय हो जाएगा। लेकिन ना चाय में मैं इलायची नहीं डाल के आई हूँ और ये मुझे याद नहीं था, लेकिन बिना इलायची वाला चाय मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। और हाँ, ये ठंडा पानी नहीं, एकदम सब लोग बोलते हैं ना कि फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए, फ्रिज का पानी ज़रूर है, लेकिन जैसे कि सो के उठी ना तो फ्रिज में रख दी पानी ये डाल करके, और जितना देर चाय बनाई पकौड़ी बनाई उतना देर तक ये फ्रिज में रहता है, मतलब मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट फ्रिज में रहा। और उसके बाद जो पानी पियोगे ना तो वो एकदम नॉर्मल ठंडा रहता है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं रहता है, क्योंकि डायरेक्ट आरओ में से निकाल करके पानी पीने में अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा अलग टाइप का लगता है। तो थोड़ा सा बस नाम के लिए फ्रिज में डाल दो। और देखो मैं आई हूँ चाय छानने के लिए, मतलब चाय एकदम हो चुका है, बन के तैयार है, लेकिन पता चला कि इसमें डाली नहीं हूँ इलायची, और इलायची नहीं डालूंगी ना तो दोबारा से बनाना पड़ेगा चाय, मतलब मुँह का टेस्ट ही ख़राब हो जाता है, दोबारा पीना पड़ता है। तो इसलिए मैं इसमें इलायची कूट करके डालूँगी और फिर से थोड़ा सा मतलब खौला दूंगी। लेकिन अब ज़्यादा खौलाने के बाद ना चाय जल जाएगा तो मीठा ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा दूध फिर से मैं डाल दूंगी ताकि वो फिर से जब तक खौलेगा जितना जलेगा ना वो तो ठीक हो जाएगा। और पानी थोड़ा ज़्यादा पड़ गया था तो मतलब दूध मैं डाल रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा चीनी भी डाल रही हूँ ताकि मतलब मीठा कम ना हो। लेकिन पता है क्या हुआ, मीठा ज़्यादा ही हो गया, क्योंकि चीनी तो डाल रही हूँ लेकिन बहुत ज़्यादा देर नहीं खौलाई थी, थोड़ा ही देर खौलाई थी, और मतलब पेशेंस नहीं रहा इतना कि बहुत ज़्यादा देर खौलाओ, क्योंकि चाय का एक जो तलब होती है, लत लग होती है, वो एकदम उमड़ रहा था, क्योंकि अभी आ, वो खा करके और पानी पी करके आई थी, उसके बाद जल्दी चाय पीने का मन कर रहा था तो ज़्यादा देर नहीं खौलाई थी, तो चीनी था ही और पहले से भी चीनी डाली थी तो चाय एकदम मीठा मीठा हो गया था, मतलब फिर से मुझे बनाना ही पड़ा था चाय। ये चाय उतना अच्छा नहीं लगा जितना लगना चाहिए। कभी कभी ना चाय बहुत अच्छा लगता है, ऐसा लगता है कि जितना पी ली उससे उतना और रहता तो और पी लेती, इतना ज़्यादा अच्छा चाय लगेगा। और कभी कभी तो इतना बेकार लगता है कि उसको सधाना मतलब मीठा जो हो जाता है ना थोड़ा सा भी या थोड़ा सा भी फीका हो जाता है तो ऐसा लगता है कि यार क्या हो गया, मतलब फिर से बनाना ही पड़ेगा। तो ये देखिए चाय हो गया है और ये देखिए कृष्णा को खिला रहे हैं उसके पापा, मतलब ले करके। ये सो करके उठता है तो बाबू का मूड बहुत अच्छा रहता है, सुबह हो या शाम हो, एक घंटा तक तो वो आराम से खेलता है, मतलब नज़र ना लगे, बहुत अच्छे से खेलता है सुबह में भी और शाम में भी। सुबह में तो एक दो घंटा खेलता है, शाम में भी एक दो घंटा, लेकिन बस शर्ते उसका पेट भरा हो, क्योंकि पेट बच्चा का नहीं भरा रहेगा तब तो वो नहीं खेलेगा। तो दूध पिला कर जब हम भी सोए रहते हैं ना तो दूध पिला करके ही मतलब कि उठती हूँ और उसके बाद वो खेलता है। सुबह में भी ऐसा होता है कि फीड कर लेता है, उसके बाद वो खेलता है। तो मैंने रॉकर ला दिया है यहाँ पे, क्योंकि अभी हम लोग चाय पियेंगे और इधर उधर ना हो, गिर ना जाए, मीठी भी बहुत बदमाशी करते रहती है तो इसलिए। और उसके बाद उस रूम में वो चिल्ला रहा है, मतलब किलकारी जो होता है। और हाँ, किसी ने पूछा था किलकारी कब से मारना स्टार्ट करता है, तो फोर मंथ से बेबी किलकारी शायद मारना स्टार्ट कर देता है। बाबू भी फोर मंथ से लगा था तब से स्टार्ट किया था, अभी तो कंप्लीट भी होने वाला है तीस को। तो अब आ गए हम नेक्स्ट डे में और आज है मतलब कि नवरात्रि का पहला दिन। और नवरात्रि के पहले दिन में पता है एक दिन पहले ना इस पर जितना भी कपड़ा बिछाए थे वो उतार दी थी और उसको धोना भूल गई थी। मतलब मेरा तो पूजा ही दोपहर हो जाता है करते करते, खाते पीते तीन बज जाता है, तो मैं कब कपड़ा धोती, बाबू के साथ बिजी हो गई और फिर फुर्सत नहीं मिला, तो कपड़ा नहीं धो पाई थी। तो अभी ना मतलब न्यू कागज़ है ये, मतलब बुक कॉपी में से निकाली हूँ बीच से ऐसे निकाल निकाल के, तो वो बिछा रही हूँ, क्योंकि कपड़ा होगा मम्मी जी दे के गई थी, लेकिन वो कहाँ है उसको ढूँढने का अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं है। मतलब ए पाँच मिनट भी एक्स्ट्रा टाइम मेरे पास नहीं बचता है। मुझे ऐसा लगता है ना कि दिन भी कम पड़ जाता है मेरे लिए और रात भी कम पड़ जाता है। मतलब कम से कम चार पाँच घंटा ज़्यादा दिन होना चाहिए और चार पाँच घंटा ज़्यादा रात होना चाहिए मेरे हिसाब से। मेरे लिए इतना कम पड़ जा रहा है दिन, तो एक पाँच मिनट भी इतना टाइम नहीं मिलता है कि मैं ढूंढूँ और वो चीज़ निकालूँ। मेरे पास ना दुर्गा चालीसा का ये आरती का सब कुछ का बुक था, लेकिन वो रखा हुआ है एक कार्टून में, मुझे पता है पूजा का एक कार्टून है, वो उसमें सब कुछ है, एक थाली है पूजा वाला, मतलब सब कुछ रखा हुआ है, लेकिन वो निकालने का इतना तक फुर्सत नहीं कि वो निकाले उसको धो के यूज करे। तो बस जितना है उसी काम में मैं बिजी हो जाती हूँ।
और ये है मेरा गरीब का पूजा स्थल बोल सकते हैं, क्योंकि ना ही मेरे पास मंदिर है पूजा वाला, और मुझे ना सबसे ज़्यादा मंदिर से भी ज़्यादा अच्छा लगता है जब नीचे में हम चौकी बिछा करके उस पर रेड कलर का कपड़ा बिछा करके तब भगवान को स्थापित करते हैं और भगवान जी सबको रखते हैं, तो वो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। धूप अगरबत्ती करने में भी अच्छा लगता है, पूजा करने में भी अच्छा लगता है, और चौकी पर जगह भी ज़्यादा रहता है तो भगवान को भी रख लो और उसके बाद प्रसाद रखने का और आरती धूप रखने का भी जगह बचता है, मतलब अच्छे से। तो वहाँ पे हम पूजा करते हैं अच्छे से, मतलब मन भी लगता है। देखो पूजा स्थल अच्छा रहेगा और सब कुछ अच्छा अच्छा रहेगा ना, तो पूजा के लिए मन में भाव भी ज़्यादा उठेगा और पूजा करने का मन भी ज़्यादा करेगा। ऐसा होता है मेरे साथ, पता नहीं आप लोगों के साथ होता है कि नहीं, कि अच्छे से सजा लो, अच्छे से सब कुछ कर लो भगवान की जगह को, तो और भी पूजा करने का जो भाव होता है और जग जाता है और पूजा करने का और भी अच्छा मन लगता है, लगता है कि हाँ भगवान जी है। तो एक कहावत है, मानो तो देव नहीं तो पत्थर, तो वही मूर्ति को आप मानो तो भगवान जी है, उनको कितना अच्छा से सजाते हो, चंदन लगाते हो, तिलक लगाते हो, धूप आरती करते हो, प्रसाद चढ़ाते हो, और उनको भगवान भगवान मानते हैं। और बस यही है, सब कुछ मानने के ऊपर है। और ये जो मैं चंदन लगा रही हूँ, तिलक लगा रही हूँ, मैं दाएँ हाथ से लगा रही हूँ, दिख रहा है बाएँ हाथ से क्योंकि फ्रंट कैमरा से सूट हो रहा है ना, तो फ्रंट कैमरा से दाएँ हाथ, दाएँ वाला बायाँ, बाएँ वाला दायाँ दिखता है, लेकिन हम दाएँ से करते हैं पूजा, बाएँ से तो करते नहीं है। सब कुछ दाएँ से करना चाहिए, फूल प्रसाद और जो भी चंदन वगैरह जल चढ़ाना चाहिए, सब कुछ दाएँ हाथ से ही चढ़ाते हैं। और वही है, मैं लेना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, जैसे कि एक अच्छा सा चौकी लेना चाहती हूँ कि उस पर मैं अच्छा से पूजा स्थल बनाऊँ, लेकिन चौकी इसलिए नहीं लेती हूँ ना, ले रही हूँ कि मीठी अभी छोटी है और अभी वो पूजा को कुछ समझती नहीं है इतना ज़्यादा, मतलब समझती है कि भगवान जी है, लेकिन वो खेलने उलने लगेगी। अभी तो थोड़ी बड़ी भी हो गई है, कुछ दिन पहले से, मतलब साल भर से मैं सोच रही हूँ ये सब चीज़। मतलब आप मेरा पिछला ब्लॉग देखोगे तो एक और मैं मंदिर बनाई थी, मतलब मेरे हस्बैंड बना के दिए थे, वो भी डीआईवाई था, तो हंसी ही आएगा, अब वो नहीं है। तो इस मीठी के चक्कर में अभी नहीं ले रही थी क्योंकि वो खेलने लगी भगवान जी से, और जो घंटी होता है उससे, और मतलब कि जो लोटकी होता है, प्रसाद चढ़ाने वाला कटोरा होता है, उस सबसे वो खेलने लगेगी, इस वजह से चौकी नहीं ले रही हूँ। और मंदिर जो है, मंदिर मैं नहीं ले रही हूँ कि जो मंदिर मुझे पसंद आ रहा है वो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, और जो मतलब थोड़ा छोटा है तो छोटा मुझे चाहिए नहीं, क्योंकि मुझे मूर्ति जो है वो सारे भगवान का रखना होता है। हम लोग में ऐसा होता है ना कि अभी हनुमान जी का पूजा है तो हनुमान जी का, गुरुवार का है तो बृहस्पति भगवान का, शंकर जी का, ये वो मतलब मुझे सारा ये मूर्ति वगैरह रखना चाहती हूँ, तो उतने छोटे से मंदिर में नहीं अट पाएगा, तो मतलब इस अंजस असमंजस में मैं नहीं ले पा रही हूँ। और लेना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, जैसे एक बेड भी लेना चाहती हूँ, क्योंकि एक रूम में तो बेड है, लेकिन दूसरे रूम में जिस रूम में टीवी लगा हुआ है उस रूम में बेड नहीं है, तो वो भी अच्छा नहीं लगता है। नीचे बेड है, एकदम अजीब सा लगता है, मुझे अच्छा नहीं लगता है, आप लोग बताइएगा। तो बस लेने वाले हैं हम लोग बेड, लेकिन अभी तक जब तक नहीं ले पा रहे तब तक समझो कभी भी ले आ सकता है, क्योंकि लेना है बस नहीं ले पा रहे हैं, इतना ही समझ लो।
हो माता पिता तुम ही हो, तुम हो बंधु सखा तुम्ही हो तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो तुम्ही हो साथी तुम्ही सहारे कोई न अपना सिवा तुम्हारे।
तो बस यही है, मतलब एकदम ऐसा मुझे फ़ील होता है कि शायद इसी सब की वजह से लोग नहीं वीडियो देखते होंगे कि अच्छा नहीं लगता होगा। लेकिन मेरे पास जो जैसा है वैसा ही मैं दिखा रही हूँ। और जैसे किचन वगैरह भी है, मैं बहुत अच्छे से नहीं सजा पा रही हूँ क्योंकि इतना नहीं टाइम मिल पा रहा है। अभी मैं खाना खा ले रही हूँ, वही बहुत है। लोगों को देखती हूँ और लोगों का किचन देखती हूँ अच्छा से तो मैं सोचती हूँ वाह कितना अच्छे से सजा के रखी हूँ यार, काश मैं भी ऐसे कर पाती। लेकिन मैं नहीं कर पाती हूँ। सब कुछ मैनेज करना बहुत मुश्किल है, घर का काम, बच्चा और वीडियो बनाना, वीडियो डालना, सब कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है।
तुम्ही हो साथी तुम्ही सहारे कोई न अपना सिवा तुम्हारे।
आप सब कुछ कर मतलब एक साथ नहीं कर सकते हो। या तो आप वीडियो बना सकते हो या फिर सब कुछ आराम से मैनेज कर सकते हो, क्योंकि वीडियो बनाना भी बहुत बड़ा काम है। तो ये देखिए भगवान जी को मैंने सजा लिया है जैसे तैसे जो भी हुआ है।
जो खिल सके ना वो फूल हम हैं तुम्हारे चरणों की धूल हम हैं।
और चुन्नी आज नहीं हो पाया है क्योंकि कल मैं चुन्नी उतारी थी तो धोई थी, उसके बाद अभी सूखा नहीं था, मतलब धो नहीं पाई थी, शाम में धोई थी तो इस वजह से सूखा नहीं था, तो आज नहीं मैं डाली।
जो खिल सके ना वो फूल हम हैं तुम्हारे चरणों की धूल हम हैं।
और नेक्स्ट डे वाला जो आप ब्लॉग देखोगे उसमें चुन्नी डाला हुआ दे, देखोगे, क्योंकि मैं मंगवा ली थी हस्बैंड से शाम में, तो वो भी है और पहले वाला भी है, तो और भी अच्छे से मैं सजाती। लेकिन क्या होता है ना, नवरात्रि में आप एक बार सब कुछ लगा देते हो तो बार बार भगवान जी को उठाना नहीं चाहिए, तो इसलिए मैं उठा उठा के नहीं करूँगी, नहीं तो मैं नीचे में चुन्नी लगाती उस ऊपर वाले में जो वो रैक वाला है उस पर, और उसके बाद भगवान जी को डालती।
दया की दृष्टि सदा ही रखना तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही तुम्ही हो माता पिता तुम्ही तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही तुम्ही हो नैया तुम्ही खेवैया तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो।
लेकिन अभी मैं सोच रही हूँ एक बार भगवान जी को धो कर रख दो ना, तो उसके बाद बार बार नहीं उठाना चाहिए, जैसा है उसी में बस मन में भाव लाओ और दिल से पूजा करो तो वही काफ़ी है। और जब भगवान जी देंगे तो मेरे पास जब उतना हो जाएगा, मतलब सक्षम हो जाऊँगी वो सब चीज़ करने के लायक हो जाऊँगी, तो मैं और भी बहुत कुछ करूँगी। और आप लोग अगर साथ रहोगे तो देखोगे। तो चलिए ऐसे प्लीज़ साथ बनाए रखिएगा देखने के लिए। थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट।